अस्सलाम वालेकुम। हमारे प्लेटफॉर्म पे एक बहुत कॉमन क्वेश्चन ये आ रहा है कि सारे Test Thik Hone Ke Bawajood Hamal Kyun Nahi हो रहा। इसको हम अनएक्सप्लेन्ड सब fertility कहते हैं। देखिए, पचास फ़ीसद केसेस में जो सब fertility है, हमल ना होने की वजह वो अनएक्सप्लेन्ड है, उसके बारे में नहीं पता। हमल एक होना एक बहुत ही पेचीदा सा अमल है जिसमें बहुत से ऐसे फैक्टर्स हैं जिनके बारे में अभी हम कुछ नहीं कह सकते या उनके बारे में अभी साइंटिफिकली डाटा अवेलेबल नहीं है कि वो क्यों नहीं हो सकता। सपोज़ कि अगर सीमन भी ठीक है, अगर एग भी प्रॉपर बन रहा है, ओवुलेशन भी प्रॉपर हो रही है, ट्यूब्स भी ठीक हैं, तो फिर क्यों नहीं प्रेगनेंसी हो रही? उसमें यह है कि पेशेंट की एज बहुत ज़्यादा मैटर करती है। अगर तो आप टू इयर्स आप यंग हैं, मतलब you are before less than thirty, और आप तो आप टू इयर्स तक वेट कर सकते हैं सारे टेस्ट ठीक होने के बावजूद अगर आपको प्रेगनेंसी नहीं हो रही। लेकिन अगर आपकी एज थर्टी से ज़्यादा है और सारे टेस्ट ठीक हैं तो भी प्रेगनेंसी नहीं हो रही, तो आप अब फ़ौरन अपने स्पेशलिस्ट से कंसल्ट करें, क्योंकि एज के साथ साथ fertility का प्रोसेस और कम हो जाता है। और आम तौर पे ये देखा गया है कि जो अनएक्सप्लेन्ड सब fertility है उसमें हम यूजली मल्टीविटामिन्स हैं, डाइट है, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन है और इन द एंड इसका जो सोल्यूशन है वो फिर आईवीएफ है। तो फिर ज़रूरी है कि आप अपने कंसल्टेंट से राब्ता करें और अगर सारे टेस्ट ठीक होने के बावजूद और two three four years wait करने के बावजूद भी प्रेगनेंसी नहीं हो रही तो फिर आप आईवीएफ की तरफ जाइए।